नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का टॉपिक है पुराने से पुराने दाग धब्बे और पिंपल्स के निशान एवं जलने कटने का निशान को खत्म करने का ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा। तो दोस्तों, हमारे में से कोई भी ये नहीं चाहता हमारे शरीर पर दाग धब्बे, पिंपल्स पिंपल्स के निशान एवं जलने कटने का निशान हो। खास तौर पर ये कोई भी पसंद नहीं करेगा कि हमारे चेहरे पर पिंपल्स, दाग धब्बे या जलने कटने का निशान हो, क्योंकि ये वही चीज़ें हैं सबसे ज़्यादा असर करती है चेहरे की सुंदरता पर, और इसके कई तरह के कारण हो सकते हैं। लेकिन आज के इस उपाय को लगातार सात दिन तक लगाने से, यानी इसे एक हफ्ता अपनाने से आप अपने चेहरे से दाग धब्बे और पिंपल्स के निशान को पूरी तरह खत्म कर सकते हैं। और इसके लगातार इस्तेमाल करने से आप अपने चेहरे से जलने कटने का निशान को पूरी तरह से दूर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस नुस्खे के बारे में, जिसको तैयार करने के लिए सबसे पहले आप ले लीजिए दोस्तों नारियल का तेल। यहाँ पर जो है दोस्तों नारियल का तेल ले लिया है पैरासूट कंपनी का। आप चाहे किसी भी कंपनी का तेल ले सकते हैं, ये सारे एक जैसे ही होते हैं। तो आपको नारियल का तेल को कितना इस्तेमाल करना है ये देख लीजिएगा। आपको अपने चेहरे के हिसाब से इस्तेमाल करना है। यहाँ पर हम चेहरे पर लगाने के लिए दो चम्मच नारियल का तेल इस्तेमाल कर लेते हैं। अब इसमें कुछ इस तरह से दो चम्मच नारियल का तेल इसमें डाल देना है। अब जो है इसमें नारियल का तेल डाल दिया है और इसके बाद हम जिस चीज़ को इस्तेमाल करेंगे वो है दोस्तों कपूर। घर में दोस्तों आप अपने छोटी सी छोटी पूजे में भी इसका इस्तेमाल करते हुए देखा होगा, लेकिन आज से काफ़ी समय पहले हमारे दादा परदादा के समय में कपूर का दोस्तों इस्तेमाल किया जाता था चेहरे को दाग धब्बे हटाने के लिए, और साथ ही साथ पिंपल्स को हटाने में भी बहुत ही कारगर था। तो आपको यहाँ पर इसका इस्तेमाल कैसे करना है ये मैं आपको दिखाती हूँ। इसके लिए सबसे पहले कपूर की एक टिकिया लेकर उसे छोटे-छोटे बारीक हिस्सों में पीस लेना है। देखिए दोस्तों, ये है कपूर की टिकिया और इसे हमको छोटे-छोटे बारीक में पीस लेना है। देखिए मैंने यहाँ पर पीस ली है। तो दोस्तों अब इसको नारियल के तेल में इसे मिला दीजिए। यहाँ पर आपको कुछ बात का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपने चार चम्मच नारियल का तेल का इस्तेमाल करते हैं तो आपको दो कपूर के टिकिए का इस्तेमाल करना होगा। तो अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे।
दोस्तों, आप अपने चम्मच के माध्यम से इसे अच्छे से मिला लीजिए। काफ़ी अच्छे से मिल चुका है। तो अब यहाँ पर हमें इसका इस्तेमाल कैसे करना है ये जान लीजिए। तो इसके साथ कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा लगाते समय, वो भी जान लीजिए। इसको लगाने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप ले लीजिए थोड़ी सी रुई। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले एक बात बता दूँ, आपको जब भी इसे चेहरे पर लगाना है तो आपको हाथों का इस्तेमाल नहीं करना है, आपको कुछ इस तरह से रुई लेनी है। मान लीजिए यहाँ पर मेरी पिंपल्स है तो कुछ इस तरह से यहाँ पर पिंपल्स के ऊपर इसका इस्तेमाल करना है। दाग धब्बे, जलने कटने का निशान पर भी दोस्तों आपको कुछ इसी तरह से इस्तेमाल करना है। आपको इसे लगाते समय जैसे ही आपको एक बार लगा लिया वैसे ही आपको दो तीन बार लगाना है। अच्छे से आपको इसके आसपास लगा देना है अपने पिंपल या दाग धब्बों पर, और उसके बाद आपको सूखने के लिए छोड़ देना है। लगभग 10 से 15 मिनट बाद ये अच्छे से सूख जाएगा और इसे आप पानी से धो सकते हैं। लगाने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आप जब भी इसे लगाते हैं उसे सबसे पहले गर्म पानी से आप अपने चेहरे को भाप दे सकते हैं, या फिर आप ठंडे पानी या ताज़ा पानी की मदद से आप अपने चेहरे को अच्छे से साफ कर लेना है। उसके बाद ही आपको इसका इस्तेमाल करना है। आपको इसका इस्तेमाल हफ्ते में सिर्फ तीन बार ही करना है, यानी कि दो दिन में आपको सिर्फ इसका एक बार ही चेहरे पर इस्तेमाल करना है। लगातार सात बार लगाने से आपको अपने चेहरे पर गजब का रिजल्ट दिखने को मिलेंगे। आपके चेहरे से पिंपल तो पूरी तरह से खत्म हो जाएगी लगातार लगाने से। चेहरे का दाग धब्बे और जलने कटने का निशान भी दूर हो जाएंगे।
तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल gharelu nuskhe को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।